इस वीडियो में हम पढ़ेंगे क्लास सिक्स सीबीएसई जो हमारी ऑक्सफोर्ड वाली इंग्लिश बुक है, उसका चैप्टर नंबर वन। एंड ये पहला कॉम्प्रीहेंशन है, एक चैप्टर में दो कॉम्प्रीहेंशन है इसके। पहले कॉम्प्रीहेंशन से हम शुरू करते हैं। What we are doing to the forest of the world is but a reflection of what we are doing to ourselves and to one another. ये महात्मा गांधी जी के वर्ड्स हैं। तो ये वर्ड्स ये कह रहे हैं कि जो हम पेड़ पौधे और जंगलों के साथ कर रहे हैं, वही ठीक रिफ्लेक्ट करेगा। रिफ्लेक्ट करेगा वो जो हम उनके साथ कर रहे हैं, वही ठीक हमारे साथ भी होगा। तो हम तो वैसे पेड़ काट ही देते हैं बहुत सारे तो हम अगर हम पेड़ काटेंगे तो हमारे खुद का ही नुकसान होगा। क्योंकि पेड़ हमें ऑक्सीजन प्रोवाइड किया करते हैं और ऑक्सीजन से हम साँसें लिया करते हैं, पर अगर हम पेड़ ही काट देंगे तो फिर हमें साँसें कैसे अच्छे से मिलेंगी? और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो पेड़ हमें दिया करते हैं, वो हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे उनके बारे में। तो ये सेक्शन वन, देखिए इसमें दो सेक्शंस होते हैं और सेक्शन वन होता है, सेक्शन टू होता है। तो अभी सेक्शन टू मैं अगले वीडियो में लाऊंगी। Redwoods the super trees. Redwoods मतलब बहुत ही सुपर ट्रीज। रेडवुड्स क्या होते हैं? एक स्पीशीज़ होती है जो कि सीक्वा ट्री की होती है, जो लाल, उन्हें रेडवुड कहा जाता है। ये एक पेड़ों की स्पीशीज़ होती है। स्पीशीज़ मतलब जाति होती है, जैसे इंसान होते हैं वैसे ही पेड़ों की भी अलग अलग जातियाँ होती हैं, जैसे इंसानों की अलग अलग जातियाँ नहीं होती वैसे ही। Are trees able to protect themselves? क्या जो ट्रीज़ है वो अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकते हैं? Is it possible to get wood from forest without harming the environment in long run? Let us read and find out. तो वो बोलते हैं कि क्या ये जो पेड़ पौधे हैं ये अपने आप की रक्षा कर सकते हैं? क्या यहाँ कोई ऐसी, मतलब हम अपने पेड़, मतलब अपने फ़ायदे के लिए, अपने चीज़ों के लिए, जैसे हमें टेबल बनाना है, कुर्सी बनानी है, तो वो तो वुड से ही बनेगी ना। वुड मतलब लकड़ी से बनेगी, और लकड़ी के लकड़ी के लिए हमें लकड़ी को काटना पड़ेगा। तो फिर अब लकड़ी को काटने के लिए हमें पेड़ को भी काटना पड़ेगा, और हम पेड़ को काटते जाएंगे काटते जाएंगे। तो क्या कोई ऐसी तरकीब है जिससे हम पेड़ को काटे ज़्यादा काटे बिना ही वुड ऑब्टेन कर सकें, मतलब वुड ले सकें? तो देखते हैं हम। Some of the largest and tallest trees of the world are redwood trees. सबसे जो लंबे और सबसे टॉलेस्ट, सबसे लंबे जो पेड़ हुआ करते हैं ना दुनिया में, उनमें से एक है रेडवुड ट्रीज़, जो कि थाउजेंड ऑफ ईयर, मतलब एक हज़ार साल तक ज़िंदा रह सकते हैं, मतलब उससे भी ज़्यादा। They can provide timber. Timber मतलब जलाने की लकड़ी। टिम्बर ऐसी लकड़ी होती है जिसे जलाया जा सके। सपोर्ट जॉब, अब किसी कोई उन पेड़ों की वजह से ही, पेड़ों का उन, उन रेडवुड ट्रीज़ की वजह से ही अपने जीवन में, मतलब जीवन के सफल हो रहा होगा, बिकॉज़ वो रेडवुड ट्री का वो सब पेड़ बेच दिया करते होंगे, उसकी लकड़ियाँ बेच दिया करते होंगे, तो रेडवुड से ट्रीज से वो कुछ कुछ लेकर बेचा करते हैं और अपनी ज़िंदगी चलाया करते हैं कुछ लोग। और safeguard clear water and provide refuge. Refuge मतलब शेल्टर, मतलब हम पेड़ के नीचे बैठ के अपना मतलब रात गुजारते हैं, कुछ लोग तो ऐसे होते हैं, तो शेल्टर वही होता है। For countless forest species. Long, long ago, these trees were found worldwide, but they are found only, but now they are found only in certain parts of the world. तो मतलब बहुत पहले हुआ करता था ना कि ये जो ट्रीज़ थे, ऐसे पेड़ थे ना, ये आ, हर जगह मिला करते थे, पर ये अब कुछ गिने चुने पार्ट्स में ही मिला करते हैं, हर जगह नहीं मिला करते। और ये यूएसए के कैलिफोर्निया में एक वन बेल्ट रेडवुड फॉरेस्ट है, वहाँ पे ये सारे पेड़ को प्रिजर्व किया जाता है, यहाँ पे होते हैं वो सारे पेड़ आज भी। Mike Fay, a biologist, wanted to determine if there was a way for humans to live in harmony with forest, that is to minimize both timber production and many benefits from benefits forest provide. He believed that if it could be done in the redwoods, it could be done anywhere on the planet. तो एक बायोलॉजिस्ट थे, बायोलॉजिस्ट मतलब जो बायो पढ़ा करते थे, बायो से रिलेटेड, बायो से तो पढ़ के वैसे डॉक्टर बना करते हैं, पर बायो से रिलेटेड पढ़ा करते थे, वो थे माइक फे। उनका नाम था माइक फे। वो सोचा करते थे कि आ, कोई ऐसी चीज़ है क्या, मतलब जिससे हम ज़्यादा पेड़ काटे भी ना, हमें नुकसान, हम अपनी मतलब की चीज़ें भी कर लें, ज़्यादा पेड़ काटे ना और हारमोनी में रहें। हारमोनी मतलब ऐसे तरह कि जैसे पेड़ और इंसान दोनों साथ में रह सके, ना ही इंसान पेड़ को हार्म करे और ना ही पेड़ तो इंसान को वैसे हार्म करते नहीं, पर ना ही ये दोनों एक दूसरे को हार्म करें, कुछ ऐसा करके हारमोनी में रहें, साथ साथ रहें ये लोग। तो उन्हें लगा कि इसका एक तरीका है कि अगर हम पेड़ों को काटना थोड़ा कम कर दें और उनसे जो चीज़ें मिलती हैं जैसे फल फल वगैरह तो ले सकते हैं, पर जैसे ग्लू बनता है कुछ पेड़ों से, तो वो सब कम कर दें हम लोग। नहीं तो अगर हम पेड़ को ऐसे ग्लू के लिए काटेंगे, लकड़ियों के लिए काटेंगे, पत्तों के लिए काटेंगे, तो फिर वो तो कम ही हो जाएंगे पेड़। तो हारमोनी में रहने के लिए कुछ सोच रहे हैं कि हम कैसे रहें। और उनके बिलीव ये करते थे, वो ये माना करते थे कि अगर हमने रेडवुड्स के साथ हारमोनी बना ली, मतलब रेडवुड के साथ अगर हम ऐसा करते हैं कि उनके पेड़ ज़्यादा नहीं काटते हैं, उनको ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंचाते, तो हम किसी भी पेड़ के साथ ऐसे हारमोनी में रह सकते हैं अगर हम रेडवुड के साथ, वो ट्रीज़ के साथ ऐसे रह लें।
पूरा पैसा हमारा देवे के पड़ी।
Where forests are being flattened for short term gain. So he and his hiking partners Lindsey Holm took an 11-month trek through the mag- magical redwood forest of California. The team talked to the people of redwoods as well loggers, forest, foresters, biologists, um, environmentalists, cafe owners, and timber company executives. All of. So इसमें बताया गया है कि uh, जो भी uh, पहले तो इसमें बताया गया है हमें कुछ लोगों के बारे में। जैसे अभी हमने किसके बारे में, माइक फे के बारे में पढ़ा था, माइक फे के बारे में पढ़ा था जो कि बायोलॉजिस्ट थे और उनका एक हाइकिंग पार्टनर था। हाइकिंग पार्टनर मतलब जो उनके साथ हाइकिंग पे जाया करता था, उनका नाम था लिंडसी होल्म। सो वो दोनों क्या किया करते थे, वो सोचा करते थे कि कोई ऐसी चीज़ है मतलब हारमोनी में हम पेड़ों के साथ रह सकते हैं। Where forest are being flattened मतलब जहाँ पेड़ पौधों को काटा जा रहा था फॉर शॉर्ट टर्म गेन, मतलब थोड़े से प्रॉफिट के लिए इतने सारे पेड़ों को काट दिया जा रहा था। तो वहीं पे वो दोनों डिसाइड करते हैं कि वो एक eleven month trek, eleven month की एक ग्यारह महीने की एक ट्रिप पे जाएँगे। कहाँ पे? कैलिफोर्निया जाएंगे। क्या देखने जाएंगे? वो रेडवुड फॉरेस्ट देखने जाएंगे कैलिफोर्निया का। वो जो दोनों लोग थे और उनकी टीम थी, वो फॉरेस्ट में जो रेडवुड का फॉरेस्ट है वहाँ पे लॉगर्स, लॉगर्स मतलब जो पेड़ वगैरह काट के अपनी ज़िंदगी चलाए जाते थे। फॉरेस्टर्स, फॉरेस्टर्स मतलब जो जंगल में रहा करते थे और उन पेड़ों से फ़ायदा कमाया करते थे। बायोलॉजिस्ट, एनवायरमेंटलिस्ट, कैफ़े ओनर्स, जहाँ पे कैफ़े बने हुए थे तो वहाँ के ओनर्स से, कंपनी के एग्जीक्यूटिव से, सबसे मतलब जो सब लोगों से जो रेडवुड, रेडवुड ट्रीज पे डिपेंडेंट है अपनी ज़िंदगी के पैसे कमाने के लिए। They took pictures and detail notes to record wildlife, plant life and condition of the forest and streams. तो ऐसा नहीं होता जहाँ मतलब न्यूज़ चैनल्स हुआ करते हैं वो यहाँ वहाँ जाया करते हैं और मतलब फ़ोटो लिया करते हैं इस जगह के हालात कैसे हैं, कैसा है, यहाँ पे लोग कैसे रहा करते हैं, क्या क्या किया करते हैं। तो वैसे ही वो लोग भी वहाँ पे जाके इन सब लोगों के इंटरव्यू कर रहे थे, इनसे पूछ रहे थे क्या होता है, कैसे रहते हैं आप लोग। सो मतलब यही सब हो रहा था वहाँ पे। On a glorious May day, May day मतलब मई, मई महीने का एक दिन था, ठीक है। ग्लोरियस मतलब अच्छा सा दिन था। Three quarters of the way into their projects, they arrived at the southern end of Humboldt Redwood State Park, home to the largest contiguous block of old growth redwood forest left on the planet. So यहाँ कहा जा रहा है कि मई, मई महीने का एक दिन था, ठीक है। तो वो अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से आगे चलते जा रहे थे और वो southern end of Humboldt Redwood State Park, तो हम्बोल्ट रेडवुड स्टेट पार्क थे वो साउदर्न एंड पे चले गए, ठीक है।
और वहाँ पे बहुत बड़े बड़े contiguous block of old growth contiguous मतलब ब्लॉक ऑफ पुराने जो red for red wood trees हुआ करते थे वहाँ पे, उनके बाद कंटीजियस मतलब आफ्टर देम कंटीजियस मतलब टचिंग और नेक्स्ट टू समथिंग मतलब उनके बाद after them next to something उनके बड़े बड़े पेड़ों के बाद लेफ़्ट ऑन the planet मतलब बहुत सारे वहाँ पे उस रेडवुड स्टेट पार्क के बाद वहाँ पे बहुत सारे बूढ़े रेडवुड ट्रीज थे। They entered the translucent shade of most magnificent grove they have seen yet मतलब उन्होंने ऐसे पेड़, ऐसी जगह बहुत टाइम मतलब कभी देखी ही नहीं थी, पहली बार देख रहे थे। दे वर ऑप्ट और मतलब बहुत ही सरप्राइज हैरान हो गए थे। By the beauty around them उनकी आसपास की सुंदरता को देखकर। Redwood sprouts from ground like giants giant मतलब बहुत बड़े बड़े होते हैं। स्प्राउट्स फ्रॉम ग्राउंड मतलब मतलब जहाँ से वो उगना शुरू करते हैं ना, वो यहाँ से बहुत मोटे हुआ करते हैं, बहुत मोटे, इतने मोटे। जहाँ से वो उगना शुरू करते हैं, उसे ही बहुत मोटा हुआ करते हैं वो वहाँ से। सम have huge cavity मतलब वो मोटा हुआ करते हैं ऐसे करके ऐसे करके। तो जो ऐसा वाला एरिया है ना, यहाँ के अंदर मतलब बीस बीस लोग, ऐसा था कि ना बीस बीस लोग खड़े हो सकते थे। All of it brought off their minds the Jurassic Park फिर उन्होंने ये देखते देखते उन्हें जुरासिक पार्क एक मूवी है मूवी सीरीज़ है, जिसमें जो कि इधर ही बनाई गई थी, जहाँ ये लोग घूमने आए थे। उन्हें लगा कि अभी एक टीरेक्स टीरेक्स एक डायनासोर होता है, अभी एक टीने टीरेक्स उस पेड़ के पीछे से निकल कर आ जाएगा। <laughs> मतलब वो लोग ऐसा सोचने लगे थे, क्योंकि वहाँ की ब्यूटी बहुत अच्छी थी, ठीक है? The team learned that there are several factors that make these trees hardy मतलब वो जो टीम वहाँ पूरी गई थी, वहाँ पे उन्होंने जाना कि यहाँ पे ये जो पूरे ट्रीज़ हैं, इनके पास ऐसी ऐसी स्पेशलिटीज़ ऐसी ऐसी खूबियाँ हैं जो इन्हें यहाँ पे सर्वाइव करने में, जीने में मदद किया करती हैं। जैसे इनके पास एक कंपाउंड है, एक ऐसा सब्सटेंस है जो कि बहुत सारी चीज़ों से मिलके बना है पॉलीफ्लॉन्स पॉलीफेनॉल्स जो कि हैं इन एक बग टाइप होते हैं। बग मतलब कुछ कीड़े टाइप होते हैं, ठीक है, उनका नाम पॉलीफेनॉल्स होता है, ठीक है। तो वो क्या किया करते हैं, वो सारे मतलब इंसेक्ट्स और फंगी फंगी मतलब फंगस जानते हैं आप लोग? फंगस फंगस सिंगुलर होता है और फंगी फंगस का प्लूरल होता है, ठीक है। तो फंगी मतलब उन सारे गंदे जर्म्स और फंगीज को दूर रखा करता है। और इसी से ये रॉट रेजिस्टेंट मतलब गंद, ये सड़ते नहीं है ये पेड़। और दूसरी इनकी खासियत है कि ये इनके पास ज़्यादा रेजिन नहीं होता। रेजिन मतलब चिपचिपा सा कुछ नहीं होता पेड़ों में, पेड़ों की लिक्विड होती है अंदर से, जब हम पेड़ काटते हैं तो कुछ चिपचिपा नहीं होता, वो इनमें नहीं हुआ करता है इनके बार्क में। So large wood are highly resistant to fire too, तो मतलब ये आसानी से जल भी जा सकते हैं because of their two factors. These trees are naturally equipped, ये बहुत नेचुरली एक्यूपाइड है टू फाइट, मतलब दो सबसे बड़े सबसे ख़तरनाक चीज़ों से लड़ लड़ लेते हैं ये लोग। पहले तो सड़, सड़ने से लड़ लेते हैं और दूसरा इनमें ज़्यादा रेजिन नहीं होता है, ज़्यादा चिपचिपापन नहीं होता है इनके उसमें, और जो कि बाकी बाकी ट्रीज़ कुछ ज़्यादा ही फेस क्या करते हैं। Perhaps the most amazing thing about redwoods is the ability to produce sprouts whenever the living tissue is beneath the bark exposed to the sunlight. If the top breaks off or limbs get cut, a new branch will sprout out from the wound and grow quickly throughout the forest. You can find stumps with a cluster of second generation trees around the basins. तो ऐसा इसमें ऐसा है ना कि जो पेड़ हुआ करते हैं यहाँ के, मान लीजिए ये पेड़ ऐसे उग रहा है और यहाँ से जा रहा है, पर किसी वजह से यहाँ की डाली ना कट के गिर गई हो, पर फिर क्या होता है कि ये इसमें एक खासियत होती है कि ये स्प्राउट आउट मतलब बहुत जल्दी उग जाया करते हैं। कुछ पेड़ तो उगा ही नहीं करते इसके बाद। तो यहाँ पे वही बताया गया है, stumps throughout the forest you can find stumps, मतलब जिस फॉरेस्ट से ये लोग जा रहे थे वहाँ पे स्टम्प्स देख सकते हैं। स्टम्प्स ऐसा होता है गोल सा और ऐसे करके, मतलब पेड़ को आधा काट दिया होता है, मतलब कटने के बाद जितना नीचे हिस्सा बच जाता है ना उसे स्टम्प बोला करते हैं, ठीक है। और sometimes when a living tree is knocked over it tries to continue growing, मतलब कभी कभार ऐसा होता है ना कि जब भी कोई ज़िंदा पेड़ को काट दिया जाता है तब भी ये वापस ऐसे उगने की कोशिश किया करता है। The limbs pointing up will turn into trees in some times. जो लिम्स ऐसे पॉइंट अप हो रहे हैं ऐसे ऐसे करके, ऐसे ऐसे या ऐसे ऐसे, वो जल्दी ही पेड़ बन जाएंगे। Most of other trees produce seeds that help them to produce new plants. तो ऐसे बहुत सारे पेड़ होते हैं जो सीड्स मतलब बीज प्रोड्यूस क्या करते हैं, पर रेडवुड जो होते हैं ना वो बहुत ही कम, मतलब लगभग ना के बराबर वो बीज प्रोड्यूस किया करते हैं। So stump stump sprouting has been the key to survival of the redwoods. तो मतलब अब ये बीज तो बनाते हैं नहीं, बीज ना बनाते हैं तो अब ये इनके स्पीशीज़ कैसे बचती है।
स्टम्प, ये जो स्टम्प है ये बहुत जल्दी उग जाया करते हैं, बस इसी वजह से इनकी स्पीशीज़ बची हुई है, नहीं तो इनमें कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो इनकी स्पीशीज़ बचा सके, क्योंकि भाई ये तो वैसे भी सीड्स बहुत कम प्रोड्यूस करते हैं और बस यही एक चीज़ है जो इन्हें ज़्यादा देर तक मतलब ज़िंदा रहने में मदद करती है। Stephen J Sillett, an expert of redwoods, told the team that a tree annual rate of wood production increases with the age for at least 1500 years. तो मतलब अब एक स्टीफन सी सिलेट एक एक्सपर्ट थे जो रेडवुड्स के बारे में पढ़ा करते थे, वो बताते थे कि जितना पुराना रेडवुड ट्री होगा उतने ही बेनिफिट्स होंगे, उतने ही ज़्यादा वो लकड़ियाँ देगा, उतना ही ज़्यादा वो स्ट्रॉन्ग बनेगा, उतना ही ज़्यादा उसकी क्वालिटी अच्छी होगी और वो कम सड़ेगा। मतलब जितना बुढ़ा होगा उतना अच्छा होगा। बट हमारे इंसानों में तो मतलब अलग होता है ना। In other words redwood produce more wood and better wood. मतलब अदर दूसरे शब्दों में कहा जाए तो जो रेडवुड हुआ करते हैं वो जब बूढ़े हो जाते हैं तभी वो ज़्यादा लकड़ी और अच्छी लकड़ी हमें देते हैं। This is said to be the true for the tallest eucalyptus trees in Australia too. मतलब ये पेड़ मतलब थोड़े जल्दी जल जाया करते हैं। And it may be true for other trees around the world. This convinced Mike Fay that people, wildlife and perhaps even planet could benefit from a little care and.